तो दोस्तों आज तक आपने देखा Android Secret, Facebook Secret, WhatsApp Secret, Instagram Secret लेकिन आज, आज होगी मेरी Secret Reveal Yes Guys, This is the वो वीडियो जो आप सभी ने बहुत सारा डिवांड किया है कि भाई आप बताओ कि आप अपने फोन में क्या-क्या यूज करते हो कौन सा फोन रखे हो, कौन सी एप्स यूज करते हो, कौन सा गेम खेलते हो तो आज होगी मेरी Secret Reveal तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को कर दीजेगा लाइक चैनल को कर दीजेगा सबस्क्राइब एंड इस घंटी को आउन कर दीजेगा तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो नमस्कार दोस्तो, मैरा जरम पसाद और आप देख रहे हैं सीखे All in Hindi तो सबसे पहले मैं आप सभी को अपने फोन के बारे में बता दूँ कि मेरे पास कौन कौन से फोन्स हैं तो मेरे पास दो फोन्स हैं पहला है सौमी का Mi A1 और दूसरा है J7 Max Samsung Galaxy J7 Max तो दोस्तो आज की वीडियो में आप सभी को बहुत ही limited apps देखने को मिलेगा क्योंकि मैं कुछ apps को install करता हूं और अगर मेरा काम हो गया तो मैं उसे अनिस्टॉल कर देता हूं आपने कोई hotel booking का app इंस्टॉल कर लिया उसे यूज किया और उसके बाद अनिस्टॉल कर दीजिये दोस्तो फोर एक्जामपल के लिए मैं Google का phone finder app यूज करता हूं उससे क्या होता है कि मेरा phone कभी-कभी silent mode में रहता है दूसरा वाला और मुझे मिलता नहीं है तो मैं उसे फटाक से install करता हूं उससे मैं अपने phone में ring करता हूं और मुझे मेरा phone मिल जाता है और उसके बाद मैं उस app को install कर देता हूं तो ऐसे ही कुछ apps होते है जो आप भी इस्तमाल कर सकते हैं और उसके बाद install कर सकते हैं तो दोस्तो मैं wallet के लिए online payment के लिए Google Pay और Paytm का यूज करता हूं movies देखने के लिए TV shows देखने के लिए Serials देखने के लिए और YouTube देखता हूं Hotstar देखता हूं Jio TV देखता हूं Chrome से आर्टिकल परता हूं और Google एक फीड आता है मैं उससे आर्टिकल परता हूं अब calls and messages में क्या-क्या हमें यूज करता हूं तो मैं true caller install करकर रखा हूं क्योंकि मेरे पास बहुत सारे unknown calls आते रहते हैं तो इसलिए उनका नाम जानने के लिए मैं true caller रखा हूं और यहां पर मैं WhatsApp यूज करता हूं और Google का मैसिज यूज करता हूं और Google का ही फोन एप यूज करता हूं मेरा saw me me even stock android है तो यहां पर जो भी आपको apps दिखेंगे वह सारे के सारे limited दिखेंगे और बहुत जादे नहीं दिखेंगे आपको जैसे कि Samsung में बहुत सारे vulgar apps भरे पड़े रहते हैं Samsung का खुद का 20-25 आप तो उसी का है और सब कुछ डाल के रखता हूं shopping recharge के लिए my geo रखता हूं और my store रखा हूं कभी-कभी MI का sale लगा रहता है तो मैं यहीं से order करता हूं music के लिए मैं Google play music सुनता हूं और geo sawan मैंने install करके रखा है गैलरी में मेरा photos रहता है और YouTube studio तो आप सभी को पता ही होगा और Google lens यूज करता हूं मैं उसके लिए अगर कोई ऐसा screenshot होता है जहां से मुझे text copy करना रहता है तो उसके लिए मैं Google का lens यूज करता हूं और files go रखा हूं क्योंकि मेरे पास बहुत सारे junk files होते हैं memes आ जाते हैं तो यह category wise मुझे select करके देता है और मैं फटाक से उन्हें delete कर लेता हूं और अपना storage को free कर लेता हूं अगर मैं आप सभी को बताओं कि मेरे 5 ऐसे apps जो मैं सबसे ज़्यादा यूज करता हूं तो पहला हो गया YouTube दूसरा YouTube Studio और तीसरा WhatsApp और चौथा Google News और पांचवा Chrome तो यही 5 apps हैं जो मैं mostly सबसे ज़्यादा यूज करता हूं और आपका कौन-कौन सा 5 apps है नीचे comment करके बताईएगा मुझे भी जानने की इक्षा हो रही है अगर आप सभी और जानना चाहते हैं तो नीचे comment किजिएगा अब आप सोच रहे हूंग तु गेम भी खेलता है तो अगर इसके आलावब भी आपके पास कोई और क्यूसेंस है तो नीचे comment किजिएगा मैं उसका answer करूंगा तो वीडियो को लाइक किजिएगा चैनल को subscribe किजिएगा और इस घंटी को on कर दिजिएगा तो मिलते हैं फिर आपसे एगले वीडियो में तब तक के लिए टेक क्या तो देन और गब बाइ